Hey guys welcome to MyOnlineCA मेरा नाम है देवयश और गाइस आज की इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं form 12BB के बारे में। जी हाँ, तो बेसिकली फॉर्म जो 12BB है वो अपने एम्प्लॉयर, आपके जो एम्प्लॉयर होता है उसको चाहिए होता है Employee से। जी हाँ, तो डिटेल के अंदर बात करूंगा। वीडियो को शुरू करने से पहले बताना चाहूंगा, अगर आप अपनी इनकम टैक्स रिटर्न हमसे फाइल करवाना चाहते हैं, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दी जाएगी। अब बात करते हैं गाइस form 12bb होता क्या है। तो बेसिकली गाइस ये एक एम्प्लॉयर को रिक्वायरमेंट होती है जब भी फाइनेंशियल ईयर स्टार्ट होता है, मतलब फाइनेंशियल जैसे अगर अभी मैं बात करूं तो अप्रैल और मई, तो इसी टाइम पे आपका एम्प्लॉयर आपको एक form 12bb देता है और आपसे जो है जितनी भी आपकी इन्वेस्टमेंट वगैरह होती है या जो भी आप डिडक्शन लेना चाहते हैं वो सबकी जो है प्रूफ के साथ आपसे मांगी जाती है। तो गाइस यहाँ पे क्या होता है, यहाँ पे इस 12BB का फॉर्म का इंपॉर्टेंस क्यों है, क्योंकि इसी बेस पे आपके पास में जो सैलरी आने वाली है, मतलब कैश इन हैंड आने वाला है, वो डिपेंड करता है। फॉर एन एग्जाम्पल मान लीजिए आपने अगर कम इन्वेस्टमेंट या कम डिक्लेरेशन दिया है form 12bb के अंदर, तो उसी के अकॉर्डिंग आपकी सैलरी से आपका टीडीएस कटेगा और आपके पास में आपका जो कैश इन हैंड है वो कम आएगा। तो गाइस बेसिकली अब मैं बात करूंगा कि इसमें क्या-क्या चीजें भरने वाली होती है। तो चलिए लाइव ले चलता हूं मैं आपको फॉर्म के पास में। तो आप मेरी स्क्रीन के सामने देखिए, ये है form 12bb जो आपका एम्प्लॉयर एक Employee को यहाँ पे प्रोवाइड करता है। तो सबसे पहले तो ऊपर नाम और एड्रेस हो गया, जो भी Employee है उसका नाम एड्रेस हो गया, परमानेंट अकाउंट नंबर मतलब पैन नंबर हो गया, जो भी फाइनेंशियल ईयर है वो हो गया। अब बात करते हैं पहले पॉइंट की जिसका नाम है HRA house rent allowance. तो गाइस होता क्या है, जब भी आपको सैलरी मिलती है तो उसके अंदर एक पार्ट एचआरए का भी होता है। तो यहाँ पे सिंपली आप अपने लैंडलॉर्ड को एक्चुअल में जो भी रेंट पे करते हैं वो कितना अमाउंट है, उसका नाम क्या है, उसका एड्रेस क्या है। अगर वो अमाउंट अगर 10 लाख के ऊपर है तो यहाँ पे आपको उसका लैंडलॉर्ड का पैन नंबर भी यहाँ पे डालना पड़ेगा और साथ में आपको, आपको एज ए एविडेंस लगानी पड़ेगी रेंट की रिसिप्ट। रेंट की रिसिप्ट आप नॉर्मली एक सिंपल पेज के ऊपर भी बना सकते हो और उसके ऊपर अपने लैंडलॉर्ड से यहाँ पे सिग्नेचर ले सकते हैं। सेकंड गाइस जो है वो है एलटीए, जिसको लीव ट्रैवल कंसेशन भी कहा जाता है। अगर बेसिकली अगर आपकी कंपनी प्रोवाइड करती है और जहां जहां पे भी आपने एलटीए खर्च किया है तो वो अमाउंट यहाँ पे आप लिख दीजिए और उसके आगे इसमें जो भी मान लीजिए फ्लाइट की, आ, बेसिकली फ्लाइट की टिकट है या फिर मान लीजिए जो, जो भी ट्रैवल एक्सपेंसेस है बेसिकली, तो उनके एविडेंस आप यहाँ पे लगा सकते हैं। उसके अलावा गाइस यहाँ पे आपको मिलता है guys deduction of interest on borrowings. अब ये क्या होता है, यहाँ पे बेसिकली क्या होता है, अगर किसी Employee ने यहाँ पे अगर होम लोन लिया हुआ है, जैसे आप सभी लोगों को पता होगा, आप जो भी ईएमआई पे करते हैं उसके इंटरेस्ट का और उसका प्रिंसिपल दोनों का आपको डिडक्शन मिलता है। प्रिंसिपल का कम मिलता है जो कि एटीसी में मिलता है और इंटरेस्ट का जो है यहाँ पे ज्यादा मिलता है। तो आपको क्या करना है, आपने जिससे भी यहाँ पे लोन लिया है उसमें से इंटरेस्ट कितना है, उस नेम ऑफ दी उस बैंक, बैंक का नाम क्या है, उसका एड्रेस क्या है और उसका पैन नंबर वगैरह, ये सारी चीजें आपको यहाँ पे नोट डाउन करनी पड़ती है। प्रूफ के लिए आप बेसिकली क्या कर सकते हैं, आप जब भी ईएमआई पे करते हैं तो उसका एक इंटरेस्ट सर्टिफिकेट होता है जो आप ऑनलाइन डाउनलोड कर सकते हैं। उसके अंदर वहां पे क्लियरली ये पता चल जाता है कि मैंने इस साल के अंदर इतना जो है बेसिकली मैं इंटरेस्ट पे कर रहा हूं और इतना मैं बेसिकली प्रिंसिपल पे कर रहा हूं, तो वो चीज यहाँ पे आप इंसर्ट कर सकते हैं। उसके बाद में गाइस नीचे जो डिडक्शन दी गई हुई है इसके बारे में ऑलरेडी वीडियो के अंदर मैं बात कर चुका हूं, जिसके लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। तो यहाँ पे फिर भी एक मैं ओवरऑल आइडिया दे देता हूं। अगर जैसे मैं एटीसी की बात करूं तो इसमें बेसिकली आपका, आ, जो भी लाइफ इंश्योरेंस है वो आ गया, टर्म प्लान आ गया। उसके अलावा अगर आपने म्यूचुअल फंड ईएलएस फंड्स के अंदर इन्वेस्ट कर रखा है वो आ गई।
या फिर अपने बच्चों की फीस वगैरह आप कुछ वगैरह पे करते हैं वो चीज़ें आ गई, या सुकृति संबंधी जो योजना है, पोस्ट ऑफिस की स्कीम है, तो ये जितनी भी चीज़ें हैं ये सारी की सारी आपकी एटीसी के अंदर कवर करती है, जिसकी लिमिट होती है डेढ़ लाख रुपए। उसके अलावा गाइस एक एटीसीसीडी होता है, अगर बेसिकली अगर आपने एक नेशनल पेंशन स्कीम अकाउंट खुलवा रखा है और उसके अंदर भी आप इन्वेस्ट करते हैं तो एडिशनल पचास हजार रुपए की यहाँ पे आप डिडक्शन ले सकते हैं। उसके अलावा गाइस जो नीचे वाले सेक्शन है, जैसे उसमें अगर मान लीजिए आपने कोई एजुकेशन लोन रखा है तो उसके ऊपर अगर आप कोई इंटरेस्ट पे कर रहे हैं तो उसकी आपको डिडक्शन मिल जाएगी, या आपने एक हेल्थ इंश्योरेंस ले रखा है जो कि आजकल कोविड के बाद में बहुत ज्यादा मैंडेटरी हो, हो चुका है, तो अगर आपने वो ले रखा है अपने पेरेंट्स के लिए भी और खुद के लिए भी, तो वो भी बेसिकली आप यहाँ पे मेंशन कर सकते हैं। इसके अलावा यहाँ पे तीन चार डिडक्शन और आती है जिसके बारे में ऑलरेडी वीडियो में मैं बात कर चुका हूं, तो लिंक आप चेकआउट कर सकते हैं। तो गाइस ये बेसिक सी चीज हो गई, जैसे आपका हाउस एच आर ए हो गया, एल टी हो गया, उसके अलावा आपने जो लोन ले रखा है उसकी डिडक्शन वगैरह हो गई, और उसके अलावा आप जो भी लाइफ इंश्योरेंस वगैरह जिस पे भी आप पे करते हैं उन सभी की आपकी डिडक्शन हो गई। तो ओवरऑल आपका एम्प्लॉयर ये जो ट्वेल्व फॉर्म बीबी है उसके अंदर ये डिटेल चाहता है कि आप इतनी इन्वेस्टमेंट कर रहे हैं, इतना डिडक्शन ले रहे हैं, ताकि उसके अकॉर्डिंग आपकी सैलरी में से जो है बेसिकली टीडीएस कटा जाए। अब यहाँ पे यहाँ पे मैं कुछ आपको एफएक्यूज बताने वाला हूँ जो जनरली सबके माइंड के अंदर ये रहते हैं कि पहली चीज तो ये कि एक सबमिट कब करना है। तो जनरली क्या होता है, जनरली आपका एम्प्लॉयर अप्रैल या मई के महीने में आपसे ही मांग लेता है। उसके अलावा गाइस ये आपको गवर्नमेंट को सबमिट नहीं करना होता है, ये आपको बेसिकली अपने एम्प्लॉयर को ही केवल सबमिट करना होता है। आपको गवर्नमेंट के पास में मतलब ऑनलाइन की सबमिट कराने की यहाँ पे इसकी रिक्वायरमेंट नहीं है। अच्छा, कई लोग ये कहते हैं मुझे तो अभी मालूम ही नहीं है कि मैं आगे जाके क्या इन्वेस्टमेंट करने वाला हूँ, मुझे कुछ पता ही नहीं है। तो उस केस में क्या कर सकते हैं, आप भी राइट नाउ आप जितना भी इन्वेस्टमेंट दिखा सकते हैं दिखा दीजिए। फिर मान लीजिए आप कहते हैं कि यार मेरा टीडीएस तो ज्यादा कट गया, तो कोई चिंता वाली बात बिल्कुल भी नहीं है। ऑन द लेटेस्ट स्टेज अगर आप कोई भी इन्वेस्टमेंट करते हैं तो आप अपनी जब इनकम टैक्स रिटर्न फाइल करेंगे तो उस टाइम पे अगर मान लीजिए आपका एक्सेस हो रहा है तो आप पूरे के पूरे उस अमाउंट को जो टीडीएस अमाउंट आपका जो डिडक्ट हो रखा है उसको एज ए रिफंड जो है क्लेम कर सकते हैं और अपने बैंक अकाउंट के अंदर आसानी के साथ में क्रेडिट कर सकते हैं। तो इसलिए मैं हमेशा सजेस्ट करता हूं सैलरी वाले बंदों को कि आपको हमेशा अपनी आईटीआर टाइम पे जो है बेसिकली फाइल करनी चाहिए, क्योंकि कहीं ना कहीं ऐसा होता है कि आपका जो भी टीडीएस कटा हो उसमें से कुछ पार्ट जो है आपको यहाँ पे रिफंड मिल जाए। So guys hope you like this video, please subscribe our channel. अगर आपके कोई भी डाउट्स है कमेंट सेक्शन के अंदर जरूर मेंशन कीजिए।